तो फाइनली सुजुकी ने लॉन्च कर दिया है इंडिया के अंदर अपनी न्यू suzuki avenis 125 जो कि आती है नए B S six OBD two update के साथ। और आज के इस वीडियो में गाइस हम आपको इस स्कूटर का एक डिटेल रिव्यू देने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर ये जो स्कूटर है ना वो 125 सीसी का सबसे बढ़िया स्कूटर है इंडियन मार्केट के अंदर। तो चलिए जानते हैं कि हमें स्कूटर के अंदर क्या क्या फीचर मिलते हैं, कैसी स्कूटर की परफॉर्मेंस है और सबसे मेन चीज की हमें इस स्कूटर से क्या माइलेज देखने को मिलेगी। तो ये वाली वीडियो काफी ज्यादा मजेदार होने वाली है। तो गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है ना तो भाई वीडियो को लाइक करना तो बनता है। तो चले गाइस बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू।
In audio.
तो कुछ ऐसी दिखती है ऑल न्यू suzuki avenis 125 और यहाँ पर ये जो स्कूटर है वो मार्केट में पांच कलर्स में हमें देखने को मिलती है और पांचवें कलर का जो लुक है वो मेरे को यार काफी ज्यादा बढ़िया लगा। और यहाँ पर बात की जाए स्कूटर के वेरिएंट्स के बारे में तो यहाँ पर ये वाला जो स्कूटर है वो हमें तीन वेरिएंट्स में देखने को मिलता है। तो जो उस बाइक का पहला वेरिएंट है वो है स्टैंडर्ड वेरिएंट और स्कूटर का एक्शन प्राइस है एटी सेवन थाउजेंड के आसपास। बात करते हैं सेकंड वेरिएंट के बारे में तो उसका एक्शन प्राइस है नाइनटी वन थाउजेंड के आसपास और जो स्कूटर का थर्ड वेरिएंट है जो कि रेस एडिशन और इसका एक्शन प्राइस है 92,000 के आसपास। और आज की इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं suzuki avenis 125 का रेस एडिशन। यहाँ पर हमें स्कूटर में रेस एडिशन ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं स्कूटर के फ्रंट लुक के बारे में। तो कुछ ऐसी हमें स्कूटर की फ्रंट लुक देखने को मिलती है। यहाँ पर सबसे टॉप पे आपको देखने को मिलता है सुजुकी की ब्रांडिंग, उसके नीचे आपको देखने को मिल जाते हैं हैलोजन बल्ब इंडिकेटर और यहाँ पर जो इंडिकेटर का लुक है वो मेरे को काफी ज्यादा यहाँ पर प्यारा लगा। और गाइस आपको स्कूटर का फ्रंट लुक कैसा लग रहा है तो ये तो प्लीज मैं comment करके आपको बतानी है। बाकी अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको नंबर प्लेट की माउंटिंग देखने को मिलती है और यहाँ पर उसके नीचे गाइस आपको देखने को मिलती है स्प्लिट एलईडी हेडलाइट जो कि दोस्तों बहुत लोअर हाई बीम पर वर्क करती है। और यहाँ पर आपको हेडलाइट के साइड में इस बाइक की डी हेडलाइट देखने को मिलती है। बाकी अगर बात करें फ्रंट मड गार्ड के बारे में तो यहाँ पर जो फ्रंट मड गार्ड है वो प्लास्टिक का बना हुआ है। और दोस्तों एक बार इस स्कूटर की साइड प्रोफाइल चेक करो तो यहाँ पर कुछ ऐसी हमें स्कूटर की साइड प्रोफाइल देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको देखने को मिलता है रिफ्लेक्टर, उसके नीचे गाइस आपको रेस एडिशन यहाँ पर ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर एक दो लोगो कंपनी ने प्रोवाइड करा रखे हैं। और वहीं अगर थोड़ा हम साइड में चलें तो यहाँ पर सुजुकी एवेनिस के हमें ब्रांडिंग देखने को मिलती है और आपको स्कूटर के रेयर में ग्रैब रेल्स देखने को मिलते हैं। तो चलिए बात करते हैं स्कूटर के रेयर टेल लाइट के बारे में। तो यहाँ पर आपको काफी शार्प डिजाइन में स्कूटर के टेल लाइट देखने को मिल जाते हैं। और वहीं अगर बात करें इंडिकेटर के बारे में तो कुछ ऐसे हमें हैलोजन बल्ब इंडिकेटर स्कूटर के रेयर में देखने को मिल जाते हैं।
और सबसे नीचे आपको स्कूटर की नंबर प्लेट की माउंटिंग यहाँ पर दी गई है। और यहाँ पर बात करते हैं स्कूटर के इंजन के बारे में तो स्कूटर में दिया गया है 124 CC single cylinder four stroke two valve air cooled engine और ये जो इंजन है वो 8.7 पीएस की मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है और यहाँ पर आपको स्कूटर से 10 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर सबसे बढ़िया बात मेरे को स्कूटर में ये लगी कि आपको स्कूटर में बहुत किक और सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर बात करते हैं माइलेज फिगर के बारे में तो आपको स्कूटर से आसानी से 35 से लेके 40 किलोमीटर पर लीटर के आसपास जो माइलेज है वो देखने को मिल जाती है। और बात करते हैं टॉप स्पीड के बारे में तो आसानी से ये वाला स्कूटर है वो 100 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है उसको टच कर लेता है। तो चलिए बात करते हैं स्कूटर के फ्यूल टैंक के बारे में। तो यहाँ पर दो स्कूटर के फ्यूल टैंक की कैप है ना, वो आपको स्कूटर के रेयर में देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर आप रेयर में की लगा के इसको एक क्लिक से ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर बात करते हैं फ्यूल टैंक के बारे में तो यहाँ पर आपको स्कूटर में 5.2 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों काफी इनफ है इस स्कूटर के लिए। वहीं अगर बात की जाए फ्रंट सस्पेंशन सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आपको स्कूटर के फ्रंट में देखने को मिलता है टेलीस्कोपिक फॉक सस्पेंशन और आपको स्कूटर के रेयर में देखने को मिल जाता है स्विंग आर्म सस्पेंशन। बात की जाए ब्रेक्स के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाते हैं और आपको रेयर में ड्रम ब्रेक्स यहाँ पर देखने को मिलती है। वहीं अगर आप स्कूटर के लोअर वर्जन को परचेज करते हो तो उसमें आपको ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलेगी फ्रंट और रेयर में। और यहाँ पर बात करते हैं टायर साइज के बारे में तो यहाँ पर फ्रंट और रेयर जो टायर की विड्थ है वो आपको देखने को मिलेगी 90 mm की, बट जो टायर प्रोफाइल है वो थोड़ी सी यहाँ पर अलग हमें देखने को मिलती है फ्रंट और रेयर में। यहाँ पर जो स्कूटर का फ्रंट टायर है उसका साइज है ट्वेल्व इंचेस का और वहीं अगर बात की जाए रेयर टायर के बारे में तो उसका साइज है टेन इंचेस का। इसके अलावा अगर बात करते हैं स्कूटर के डायमेंशन के बारे में तो जो भी स्कूटर के डायमेंशन है वो गाइस आप अपनी स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे होंगे। तो यहाँ पर बात करते हैं कीज की, तो कुछ ऐसी हमें स्कूटर की कीज देखने को मिल जाती है। तो चले की को इंसर्ट करते हैं और चेक करते हैं स्कूटर के कंसोल को। तो यहाँ पर दोस्तों आपको काफी एडवांस कंसोल स्कूटर के अंदर देखने को मिल जाता है और मुझे लगता है कि यार इंडियन मार्केट में जो भी 125 सीसी सेगमेंट की स्कूटर है उसके अंदर हमें डिजिटल कंसोल मिलता है। बट यहाँ पर दोस्तों इस न्यू एवेनिस 125 में हमें कुछ इस तरह का डिजिटल कंसोल देखने को मिल रहा है और यहाँ पर इस कंसोल के अंदर में काफी सारे फीचर भी देखने को मिल जाते हैं, like speed, RPM, real time mileage, time, fuel gauge और ऐसे काफी सारे जानकारी हमें स्कूटर के अंदर देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप इस स्कूटर को ब्लूटूथ के जरिए अपने फोन से भी कनेक्ट कर सकते हो और यहाँ पर आपको काफी सारी इन्फॉर्मेशन भी शो हो जाती है, like miss call alert, call SMS, WhatsApp notification, phone battery percentage, turn by turn navigation. और यहाँ पर गाइस अगर आप इस स्कूटर को थोड़ा स्पीड में चला रहे हो ना तो उसका भी स्पीड अलर्ट आपको इस कंसोल में शो हो जाता है। बाकी जो कंसोल है वो मेरे को काफी यहाँ पर एडवांस लगा। और गाइस आपको स्कूटर का कंसोल कैसा लग रहा है तो भाई ये प्लीज आप हमें comment सेक्शन में बताना मत भूले। तो चलिए बात करते हैं स्कूटर हैंडल बार के ऊपर स्विच की। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाता है लोअर हाई बीम का स्विच।
उसके नीचे अगर आप आते हैं तो आपको लेफ़्ट राइट इंडिकेटर का स्विच देखने को मिलता है और सबसे नीचे यहाँ पर हॉर्न का स्विच दिया गया है। वहीं अगर बात करते हैं राइट हैंड साइड के हैंडल बार के बारे में तो यहाँ पर आपको स्कूटर में इंटीग्रेटेड इंजन स्टार्ट और स्टॉप का स्विच यहाँ पर दिया गया है और मेरे को ये चीज़ स्कूटर में काफ़ी बढ़िया लगी। इसके अलावा गाइस अगर आप थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी स्पेस दी गई है जहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट स्टोर करके रख सकते हैं। बट यहाँ पर इतना सेफ़ ये नहीं है। बट यहाँ पर सबसे बढ़िया चीज़ ये है कि यहाँ पर यूएसबी चार्जिंग सॉकेट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, वो भी एल्यूमिनेशन के साथ। इसके अलावा यहाँ पर आप अपना फ़ोन रख सकते हैं और जब आपका फ़ोन है वो इजिली यहाँ पर चार्ज हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर 1.6 लीटर की आपको एक्स्ट्रा स्पेस फ्रंट में देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको सेंटर में हुक दिया गया है जहाँ पर आप अपना कोई ज़रूरी सामान टांग सकते हैं। वहीं बात कीजिए लेग स्पेस के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको काफ़ी इनफ लेग स्पेस स्कूटर में देखने को मिल जाता है। तो चलिए बात करते हैं स्कूटर के कुछ की फीचर के बारे में। तो यहाँ पर गाइस आपको side stand engine cut off वाला फीचर स्कूटर में देखने को मिल जाता है। इसके अलावा जो स्कूटर है वो ई ट्वेंटी फ्यूल को सपोर्ट करता है। इसके अलावा आपको फ्रंट में चार्जिंग स्लॉट मिलता है और यहाँ पर बात करें बूट स्पेस के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको 21.8 लीटर की बूट स्पेस इस स्कूटर में देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी इनफ है। बाकी परफॉर्मेंस का आपको पता है कि भाई सुजुकी की हर एक बाइक और स्कूटर की जो परफॉर्मेंस होती है वो काफ़ी लाजवाब होती है। तो गाइस आपको ये स्कूटर कैसा लगा तो ये आपको हमें प्लीज़ comment करके बताना। इसके अलावा अगर आपको स्कूटर के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप मुझसे comment करके पूछ सकते हो, मैं आपका तब रिप्लाई कर दूँगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।